चलिए चलिए शुरू करते हैं। प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोसेस, तीन शब्द हैं यहाँ, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट और प्रोसेस, तीनों शब्द क्या हैं, इंपॉर्टेंट है। समझिए, प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट मतलब कोई ऐसी चीज़ जिसे आपको पूर्ण करनी है, ऐसा टास्क, ऐसा कार्य जो कंप्लीट करना है। दो वर्ड हैं प्रोजेक्ट में, देखिए प्रो लगा है, प्रो मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को एडवांस में प्लान करना, प्रो नहीं कहते, प्रोएक्टिव है। तो प्रोजेक्ट मतलब पहले से निर्धारित है किसी कार्य को कैसे करना है। ऑब्जेक्ट, आपने सुना होगा ट्रेजेक्ट्री, ट्रेजेक्ट्री क्या होता है, किसी पाथ को जाने का रास्ता ट्रेजेक्ट्री होता है। जो फिजिक्स पढ़े होंगे वो जानते होंगे ट्रेजेक्ट्री क्या है, प्रोजेक्टाइल क्या है। तो प्रोजेक्टाइल से प्रोजेक्ट बना है, मतलब एक निर्धारित पथ है जिसमें जलना है, जिसमें चलना है और जिसमें कार्य पूर्ण करना है, उसको बोलते हैं प्रोजेक्ट। ठीक है, चलिए मैनेजमेंट क्या है, अब उस पथ पे जो जो ऑब्स्टिकल आएँगे वो ना आए या उस ऑब्स्टिकल को सॉल्व करके लक्ष्य तक पहुँच जाए, उसको मैनेजमेंट। और ये सारा कार्य करने का जो तरीका है वो है प्रोसेस। तो मित्रों चलिए शुरू करते हैं कहानी को। तो क्या क्या स्टेप है, सबसे पहले इनिशिएट एंड अलाइन, पहला स्टेप है। पहला स्टेप क्या है, इनिशिएट और अलाइन। ये देखिए लिखा हुआ है प्रोजेक्ट कंसेप्शन एंड इनिशिएशन, मतलब प्रोजेक्ट को कंसीव करना और शुरू करना। जैसे घर बनवाना है, फैक्ट्री बनवाना है, ये एक प्रोजेक्ट है, रोड बनवानी एक प्रोजेक्ट है, पुल बनवाना एक प्रोजेक्ट है। तो इस प्रोजेक्ट का पहले क्या स्टार्ट होगा, स्टार्ट के पहले भी दिमाग में कंसेप्ट आएगा कि चलो ये कार्य यहाँ पे करना है। तो कंसेप्ट बना और कंसेप्ट को इनिशिएट किए। अब कंसेप्ट के अंदर क्या क्या है, प्रोजेक्ट को डिस्क्रिप्शन है, जैसे पुल बनाना है तो भैया कहाँ पुल बनाना है, कितने मीटर की बनाना है, ऊंचाई कितनी रखना है, मजबूती कितनी रखना है, लोड सहने की क्षमता कितना रहना है, कॉस्ट, ये सब कुछ डिस्क्रिप्शन पे होता है प्रोजेक्ट। टीम मिशन असाइनमेंट, कौन कौन टीम लगेगी, टेक्निकल टीम लगेगी, सिविल इंजीनियर कितने लगेंगे, मैनेजर कितने लगेंगे, वर्कर कितना लगेंगे, किसको क्या काम देना है, ये सब क्या है, टीम मिशन असाइनमेंट है। फिर मेजर माइलस्टोन, अब प्रोजेक्ट खत्म होगा सौ दिन, लेकिन ऐसा थोड़ी आज शुरू कर दिया अब सौ दिन बाद मैनेजर आएगा पता करने, नहीं। माइलस्टोन मतलब पिलर हो गए, कॉलम जिसे बोलते हैं, फिर लिंटर हो गया, कहाँ तक काम पहुँचा। तो हर प्रोजेक्ट का ये एक मैं एग्जांपल पुल का ले रहा हूँ क्योंकि आप आजकल देखते हैं हर जगह पुल बन रहे हैं, तो आपको दिमाग में आसानी से चढ़ेगा। ये किसी के लिए भी हो सकता है, कंपनी शुरू करने के लिए, कोई भी चीज़ के लिए स्टार्ट कर सकते हैं, आप समझ सकते हैं। तो मेजर माइलस्टोन क्या है, जैसे घर से समझ लीजिए, तो घर बनता है तो एक कॉलम लेवल पे, बीम लेवल पे बनता है, फिर ऊपर लिंटर लेवल पे बनता है, फिर ऊपर छत पड़ता है, फिर अंदर का क्या होता है, फिनिशिंग होता है। तो कई लेवल है। तो मेजर माइलस्टोन हर प्रोजेक्ट के होते हैं। फिर बाउंड्रीज, बाउंड्रीज क्या है, मतलब निर्धारण कि इसके बाहर कार्य नहीं करना, चाहे पैसे की बात हो कि इससे ज़्यादा पैसा नहीं लगाना, या दिन की बात हो इससे ज़्यादा दिन नहीं लगना है, या फिनिशिंग की बात हो इससे ज़्यादा फिनिशिंग नहीं करना। तो हर चीज़ का बाउंड्री पहले से बना हुआ है, तो बाउंड्री को अपने को पालन करना है। टीम आइडेंटिफिकेशन, टीम आइडेंटिफाई हो जाए कि ये टीम ये कार्य करेगी, ऐसा नहीं हो अलग टीम को अलग कार्य दे दिया और कर कोई और रहा है, तो जिस टीम को जो कार्य दिया वो करेगा वही।
Roles and responsibilities, her team का रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिफाइन है कि तुम्हारा रोल क्या है और तुम्हारी जिम्मेदारियाँ क्या हैं। मेजर्स ऑफ सक्सेस, और हर टीम जो अपना कार्य कर रही तो सक्सेस कैसे मेजर करेंगे कि सही कर रही कि नहीं, उसके पैरामीटर होंगे। जैसे कॉलम सही बना कि नहीं बना उसका पैरामीटर होगा, उसका स्ट्रेंथ उसको देखेंगे, उसका सिधाई देखेंगे, मजबूती देखेंगे, तो ये सक्सेस के मेजर्स। ये कॉलम से मैं इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि जनरली आप लोग सबको ही रिलेट कर सकते हैं। ऑपरेटिंग गाइडलाइंस, फिर कोई भी कार्य करने की गाइडलाइंस है जिसमें सेफ्टी इंक्लूडेड है, जिसमें हेल्थ इंक्लूडेड है, कैसे कार्य करना है, नियम और पॉलिसी जो गवर्नमेंट की वो इंक्लूडेड है। मतलब ये सब कुछ प्रोजेक्ट स्टार्ट करने की कहानी है। ठीक है, संक्षेप में कहें तो प्रोजेक्ट और चार्टर बनता है जिसमें सारा प्रोजेक्ट के बारे में लिखा रहता है, प्रोजेक्ट इनिशिएशन, इसमें ये सारी बातें हैं मित्रों। अब क्या करेंगे सेकंड, भैया स्टार्ट कर दिया, अब प्लान करना पड़ेगा वर्क को। प्रोजेक्ट डेफिनेशन और प्लानिंग, प्लानिंग होगी। ये सब क्या हुआ, ये पूरा डिस्क्रिप्शन है कि ये ये होना चाहिए। अब ये कैसे होगा, ये तो डिफाइन कर दिया ये होगा, अब कैसे होगा उसकी पूरी प्लानिंग होती है। तो प्लानिंग में क्या होती है, स्कोप और बजट। स्कोप और बजट निर्धारित होता है कि कितना कार्य है और कितना बजट लगेगा। वर्क ब्रेकडाउन शेड्यूल, वर्क को ब्रेकडाउन किया जाता है कि 100 दिन का कार्य है तो उसको 10 दिन, 5 दिन, हफ्ते हफ्ते के टुकड़े में बांट दिया गया। फिर चार्ट बनता है कार्य का, आज का इतना हुआ, कल का इतना हुआ। प्रॉपर कम्युनिकेशन डेली का जो बोला गया वो इम्प्लीमेंट हुआ कि नहीं। और रिस्क मैनेजमेंट, जो भी प्रोजेक्ट में रिस्क तो हर काम में है, तो वो मिटिगेट करना, रिस्क को कम करना, मैनेज करना। और अच्छे से समझना हो तो ये वाली स्लाइड देखिए क्या होता है। पहले वर्क ब्रेकडाउन होता है, बड़ा वर्क है, पुल बनाना है तो पुल के कई हिस्से हैं, उनमें ब्रेकडाउन कर लिया काम। मास्टर डिलीवरेबल्स लिस्ट, अब जो डिलीवरेबल है मतलब प्रोजेक्ट के जो हिस्से हैं वो कंप्लीट हो जाए, उसी को कहते हैं डिलीवरेबल। तो लिस्ट बन जाएगी ये ये कार्य होने। Task planning and schedule, task plan होगा कि ऐसे ऐसे कार्य करना है, और शेड्यूल, शेड्यूल मतलब टाइम लिमिट फिक्स होगी। बजट, बजट फिक्स होगा। रिस्क प्लान करना पड़ेगा, कम्युनिकेशन प्लान करना पड़ेगा कि कौन मैनेजर है, कौन वर्कर है, कौन किसको सुपरवाइजर है, डिसीजन फ्लो कैसे होगा। मेरा डिसीजन फ्लो वाला लेक्चर देख लीजिएगा, टॉप डाउन और बॉटम टॉप बताया है उसमें। अगर मैनेजमेंट में कोई प्लान चेंज हुआ तो वो भी कम्युनिकेट होना चाहिए। हो सकता है प्रोजेक्ट के बीच में दिमाग फिर जाए और चेंज करना पड़े, तो वो उसका प्रोसेस भी होगा। क्वालिटी, क्वालिटी कैसे चेक होगा उस सब का भी इंतजाम है, और ट्रांजिशन एंड क्लोजर प्लान। अब अगला स्टेप आता है प्रोजेक्ट लॉन्च का, एग्जीक्यूट का। पहले में क्या हुआ, प्रोजेक्ट का कंसेप्ट, दूसरे में प्लानिंग, तीसरे में एग्जीक्यूशन। उसी को बोलते हैं इंडोर्स करना प्लान को। तो एग्जीक्यूट कैसे करेंगे, तो एग्जीक्यूट करने के लिए क्या-क्या चीज़ें होना चाहिए। देखिए, स्टेटस और ट्रैकिंग, हर लेवल पे प्रोजेक्ट का स्टेटस कितना है, कितना कंप्लीट हुआ, और ट्रैक करना सही जा रहा नहीं जा रहा। KPI, knowledge performance indicator, हर सेक्टर का, जिस सेक्टर का प्रोजेक्ट है उससे रिलेटेड जो नॉलेज परफॉर्मेंस इंडिकेटर है वो चेक किए जाएंगे। केपीआई पे मैं एक अलग वीडियो लूँगा, एक लंबा टॉपिक है पाँच मिनट का, इसलिए यहाँ एक्सप्लेन नहीं करूँ, बहुत लंबा वीडियो जाएगा। क्वालिटी जानते हो, फोरकास्ट मतलब पूर्व अनुमान, ये सब कुछ प्रोजेक्ट लॉन्च के समय होता है। फिर project performance and control, perform जो हमने लॉन्च किया वो कैसा परफॉर्म कर रहा है, और परफॉर्म सही नहीं कर रहा तो उसमें क्या कंट्रोलिंग है, तो उसमें क्या क्या टर्म्स आते हैं। ऑब्जेक्टिव्स, जब प्रोजेक्ट शुरू हो गया तो हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, अचीव हो रहा कि नहीं हो रहा है, जो क्वालिटी प्रॉमिस हुई थी वो डिलीवर हो रही नहीं हो रही, एफर्ट और कॉस्ट ट्रैक किया जाएगा, जितना मेहनत जितने लेबर लगना था, जितना बजट लगना था उससे ज़्यादा तो नहीं लग रहा, और परफॉर्मेंस उनका कैसा है, ये सारी चीज़ें इसमें देखेंगे। और अच्छे समझना है तो इस स्लाइड को देखिए, managing scope, schedule and budget, risk manage करना, चेंज मैनेज करना और कम्युनिकेट करना कि कितना प्रोग्रेस हुआ, क्या इशू आ रहा और क्या लेसन लर्न किया। तो लेसन लर्न भी इंपॉर्टेंट है ताकि हम रिवाइज कर सके, कहीं कोई दिक्कत हो तो चेंज कर सके। चलिए आगे देखते हैं, आगे हम देखेंगे प्रोजेक्ट कंप्लीशन या प्रोजेक्ट क्लोजर। इसमें देखेंगे प्रोजेक्ट क्लोजर में क्या होता है। प्रोजेक्ट अब होने की स्थिति पे, कंप्लीट होने की स्थिति पे हम ट्रांजिशन प्लान एग्जीक्यूट करते हैं। मतलब प्रोजेक्ट हो गया, अब हैंडओवर की तैयारी है। रिव्यू करेंगे जो जो हमने लेसन सीखा वो सब इंप्लीमेंट हुए कि नहीं। रिवार्ड और रिकॉग्नाइज, जो अच्छा कार्य है उसको रिवार्ड और रिकॉग्नाइज भी किया जाएगा। और आर्चाइव, आर्चाइव या आर्काइव बनता है किसके लिए, कि ये प्रोजेक्ट इस इस लेवल पे हुआ और इसमें ये गलतियां पाई गई, तो अगला इस तरह का प्रोजेक्ट जो होगा तो एक तरह से ये केस स्टडी के रूप में कार्य करेगा। और अच्छे समझिए तो प्रोजेक्ट क्लोजर में पोस्टमार्टम करते हैं, मतलब पूरा प्रोजेक्ट का पीछे देखते हैं कैसे कैसे सब काम हुआ, क्या दिक्कतें थी। प्रोजेक्ट पंच लिस्ट, जो जो मुख्य दिक्कतें थी वो सब लिखी गई और रिपोर्ट किया गया। ये है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोसेस की कहानी। आपको याद रखना है कि पांच स्टेप होते हैं। प्रोजेक्ट कंसेप्ट बनता है पहले, फिर प्लानिंग होता है, फिर एग्जीक्यूशन होता है, फिर परफॉर्मेंस कंट्रोल होता है और फिर प्रोजेक्ट क्लोज होता है। तो क्या है, कंसेप्शन, प्लानिंग, एग्जीक्यूशन, परफॉर्मेंस और प्रोजेक्ट क्लोज। ये है कहानी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्रोसेस के। जो की टर्म है उसका मीनिंग आपको पता होना चाहिए। धन्यवाद।